बड़ी खबर आ रही है लखीमपुर हिंसा मामले से जुड़ी हुई। इस मामले में चार्जशीट दाखिल कर दी गई है। इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता दें, लखीमपुर हिंसा मामले में चार्जशीट दाखिल कर दी है और यूपी पुलिस ने पांच हजार पन्नों की चार्जशीट दाखिल की है। तो आरोप पत्र दाखिल कर दिया गया है। यूपी पुलिस ने अदालत में चा, चार्जशीट दाखिल कर दी है। ajay mishra का बेटा इसमें मुख्य आरोपी बनाया गया है। चार्जशीट में ashish mishra घटनास्थल पर मौजूद था। ये सूत्रों के हवाले से जानकारी मिल रही है कि इस चार्जशीट में ये बताया गया है कि ashish mishra घटनास्थल पर मौजूद था। ashish mishra का एक रिश्तेदार भी इसमें आरोपी बनाया गया है। और मानस श्रीवास्तव मेरे सहयोगी जुड़ रहे हैं ज्यादा अपडेट के साथ। मानस, पांच हजार पन्नों का चार्जशीट है और क्या बातें निकलकर सामने आ रही हैं उसमें से?
देखिए, पांच हजार पन्नों की चार्जशीट आज एस I T ने दाखिल की है और इसमें केंद्रीय गृह मंत्री है टेनी मिश्रा, ajay mishra, उनके बेटे आशीष को मुख्य आरोपी बनाया गया है। और सबसे अहम बात यह है कि अभी तक इस पूरे मामले में तेरह अभियुक्त थे, लेकिन एस I T ने अपनी जांच में एक और नाम जोड़ा है और वो नाम है वो नाम है वीरेंद्र शुक्ला, उनका नाम है और ये ब्लॉक प्रमुख बताए जा रहे हैं पलिया इलाके के, जो पलिया क्षेत्र उसके ब्लॉक प्रमुख बताए गए हैं। तो अब कुल चौदह इसमें आरोपी हो गए हैं जिनके खिलाफ चार्जशीट दाखिल कर दी है पुलिस ने। और निश्चित तौर पर एक बड़ा मामला था, बड़ा संवेदनशील मामला था और विपक्ष इस पर लगातार हमलावर था। सबको एस I T की रिपोर्ट आने का इंतजार था और बार बार विपक्ष की तरफ तरफ से जो आरोप लगाए जा रहे थे कि पुलिस और एस I T बचाने की कोशिश कर रही है, ऐसा कुछ भी नहीं है। जो एस I T ने करीब पांच हजार पन्नों की जो अपनी चार्जशीट दाखिल की है पुलिस ने, उसमें साफ तौर पर केंद्रीय गृह मंत्री के पुत्र आशीष को ही मुख्य आरोपी बनाया गया। सूत्रों के हवाले से खबर ये भी मिल रही है कि चार्जशीट में शायद इस तरह का जिक्र किया गया है कि वो घटना स्थल पर मौजूद थे आशीष। तो अब, अब देखना होगा किस तरह की कार्रवाई अभी आगे बढ़ती है, लेकिन इतना तय हो गया है कि इस पूरे मामले में जो भी कयास लगाए जा रहे थे वो कयास अब खत्म हो गए हैं और केंद्रीय गृह मंत्री के पुत्र को ही इसमें मुख्य आरोपी बनाया गया है और वही इस मामले में दोषी है और उसके साथ उनके करीब तेरह और लोगों के नाम हैं जिनको जिनमें सभी को आरोपी बनाया गया है।
ये बहुत बड़ी बात है मानस, क्योंकि लगातार ajay mishra के बेटे ashish mishra ने यह दावा किया था कि वो घटनास्थल पर मौजूद नहीं थे। कई तरह के फुटेजेस भी सामने आए थे, वायरल फुटेजेस थे, लेकिन पुलिस की जांच में अगर ये बात कही जा रही है, ये चार्जशीट में दाखिल किया गया है, तो ये बीजेपी के भी काफी खिलाफ जाएगा आने वाले चुनाव के मद्देनजर भी।
देखिए, विपक्ष के हाथ तो मुद्दा है ही है पहले से ही। जब तक चार्जशीट दाखिल नहीं हुई तब तक आरोप था कि बचाने की कोशिश हो रही है और अब चार्जशीट दाखिल हो गई और उसमें दोषी करार दिया गया है केंद्रीय गृह मंत्री के बेटे को, तो निश्चित तौर पर ये एक नया नई तरीके का मुद्दा विपक्ष के हाथ लगा है। लेकिन इतना स्पष्ट है कि पुलिस ने, एस I T की टीम ने जो जांच की, उस जांच में तमाम जो वीडियो फुटेजेस थे उनको देखा गया, लोकेशन पे जाकर के जांच की गई, कई बार जाकर के वहां जो प्रत्यक्षदर्शी थे उनसे बातचीत की गई और सबके बयान दर्ज किए गए, जो साइंटिफिक एविडेंस थे उनको भी जुटाया गया और इसीलिए थोड़ा सा वक्त लगा इसमें। और करीब पांच हजार पन्नों की चार्जशीट एस I T ने और यूपी पुलिस ने तैयार की, जिसके बाद ये तय हो गया कि ashish mishra ही इसके मुख्य आरोपी हैं। जो हत्याकांड हुआ था तिकुनिया में, उसके मुख्य आरोपी ajay mishra के बेटे ashish mishra ही हैं और उस, उनके साथ साथ वीरेंद्र शुक्ला का नाम इसमें जोड़ा गया। वीरेंद्र शुक्ला भी रिश्तेदार हैं केंद्रीय गृह मंत्री के बताया गया और ब्लॉक प्रमुख है पलिया क्षेत्र के। तो बड़े इसमें नाम है, कई महत्वपूर्ण नाम इसमें सामने आए हैं और उन सबके खिलाफ चार्जशीट दाखिल की जा रही है। आगे की कार्रवाई, क्योंकि अब कोर्ट में चार्जशीट दाखिल की गई है तो कोर्ट तय करेगा कि उस पर किस तरीके का एक्शन लेता है, आगे क्या किस तरह की कार्रवाई होती है। लेकिन इतना जरूर है कि आने वाले वक्त में केंद्रीय गृह मंत्री की, उनके पुत्र की, उनके परिवार के लोगों की मुश्किलें बढ़ती नजर आ रही हैं।
बिल्कुल मानस, आप हमारे साथ बने रहिए। तो चार्जशीट दाखिल कर दी गई है लखीमपुर हिंसा मामले में, इस पर कुछ अहम बयान सामने आ रहे हैं, सुनवाते हैं आपको।
दाखिल कर दी गई है क्या? चार्जशीट दाखिल कर दी गई है। किस मामले में? दो सौ उन्नीस। ठीक है, वही तिकुनिया तिकुनिया हिंसा मामले से जुड़ी। ठीक। अच्छा, कोई नाम, कुछ नाम भी बढ़े हैं क्या? वीरेंद्र शुक्ला का नाम बढ़ा है। ये क्या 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 धारा लगी क्या उन पर? दो सौ एक, दो सौ। ठीक।
तो आप अधिकारी को सुन रहे थे जिन्होंने बताया, कंफर्म किया कि हाँ चार्जशीट दाखिल कर दी गई है। मानस, जो हमारे सूत्र हैं वो क्या बता रहे हैं, क्योंकि ये चार्जशीट जो है पांच हजार पन्नों की एक बड़ी चार्जशीट है, ये मामला जब कोर्ट में आएगा तो एक बहुत बड़े क्रिमिनल केस के तौर पर सामने आएगा। कैसे अब पुलिस इसे आरोपों को प्रूव करेगी कोर्ट में, ये भी बहुत चैलेंजिंग होगा।
देखिए, निश्चित तौर पर कोर्ट में जब मामला जाता है तो निश्चित तौर पर पक्ष और विपक्ष दोनों ही तरफ की बहस होती है, लेकिन जो महत्वपूर्ण है वो है पुलिस की और एस I T की चार्जशीट, क्योंकि देखिए ये एक अहम दस्तावेज होता है कोर्ट में किसी भी आरोप को सिद्ध करने के लिए, आरोप तय करने के लिए।
जी।
जो जब भी कोई अपराध घटित होता है तो उसके बाद पुलिस की एक जो कार्रवाई होती है उसमें जो दोषी होते हैं उन, उन पर आरोप तय की जाते हैं, जिसको हम चार्जशीट कहते हैं। उसके बाद उस आरोप को सिद्ध करने के लिए कोर्ट में बहस होती है। लेकिन जो चार्जशीट होती है वो एक बहुत महत्वपूर्ण दस्तावेज होती है और निश्चित तौर पर एस I T ने जब इतने दिनों तक मेहनत की है, एक बड़ी टीम इसमें लगाई गई थी, तमाम एक्सपर्ट थे, साइंटिफिक एविडेंस जमा किए गए, प्रत्यक्षदर्शियों के बयान जमा दर्ज किए गए और निश्चित तौर पर जो तमाम जो वीडियो फुटेज सामने आए थे सोशल मीडिया के माध्यम से, तो उनको भी उस पर आधार बनाया गया है। तो जो पक्ष है, अभियोजन अभियोजन पक्ष, उसके पास महत्वपूर्ण दस्तावेज है। पुलिस की चार्जशीट अपने आप में महत्वपूर्ण है, तो निश्चित तौर पर उसमें बहुत सारे साइंटिफिक एविडेंस को उसमें संलग्न किया गया होगा और इसीलिए शायद ये चार्जशीट इतनी बड़ी है, पांच हजार पेज की चार्जशीट है और पांच हजार पेज की चार्जशीट में जो कलमबद्ध बयान होंगे वो भी उसमें उनका भी जिक्र किया गया होगा, वो भी उसमें दर्ज किए गए होंगे। तो अब कोर्ट उसका परीक्षण करेगा, लेकिन प्राथमिक तौर।
चलिए मानस, आप नजर बनाए रखिएगा इस खबर पे। तो बड़ी बात लखीमपुर हिंसा मामले में कि ajay mishra का बेटा ashish mishra इस मामले में मुख्य आरोपी बनाया गया है, जो चार्जशीट की जानकारी सूत्रों के हवाले से हमारे पास आ रही है।